नमस्कार दोस्तों, आज शुरू करते हैं कार्तिक मास महात्म के 27वें दिन की कथा। अध्याय 27 में यमराज की आज्ञा से प्रेतपति द्वारा धनेश्वर को नरकों के दर्शन कराना। श्री कृष्ण बोले, हे प्रिय, यमराज की आज्ञा मानकर प्रेतपति ने धनेश्वर को ले जाकर विभिन्न नरक दिखाए और बोला, हे धनेश्वर, तुम इन भयंकर घोर नरकों को देखो, जहां पापी मनुष्यों को यमदूतों द्वारा कठोर यातनाएं दी जाती हैं। यह तप्त बालू का घोर नरक है। इसमें शरीर जल जाने के कारण पापी लोग चिल्ला रहे हैं। भोजन के समय आए हुए भूखे अभ्यागतों का जो सत्कार नहीं करते वे यहाँ पकाए जाते हैं। गुरु, अग्नि, गौ, ब्राह्मण, वेद और क्षत्रिय, इनको जो लात मारते हैं उनके पैर जलाए जाते हैं। इस नरक के 6 प्रकार हैं जो अनेक प्रकार के पापों से मिलते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। यह दूसरा नरक अंधतामिस्त्र नाम का नरक है। सुई के समान भयंकर मुख वाले कीड़ों से पापी मनुष्य के शरीर यहाँ काटे जा रहे हैं। यह भी 6 प्रकार का है। दूसरे का मर्म भेदन करने वाले पापियों के मांस का कुत्ता और गीध आदि खाते हैं। तीसरा नरक यह क्रकच नामक नरक है। यहाँ पापी आरे से चीरे जाते हैं। यह क्रकच नरक भी असिपत्र, वन आदि भेदों से 6 प्रकार का है। इसमें वे मनुष्य आते हैं जो स्त्री पुरुष एवं पुत्र आदि का वियोग कराते हैं, वह भी मनुष्य यहाँ पकाए जाते हैं। ये अर्गलाख्या नामक चौथा नरक है। यहाँ पापी तलवार से काटे जाते हैं और भेड़ियों से खाए जाते हैं। ऐसे पापी लोग यहाँ पुकार रहे हैं। अनेक तरह की फांसियों से बंधकर यम के दूत उन्हें धमका रहे हैं। इसके भी 6 प्रकार हैं। पांचवा कूटशालमली नामक नरक है। इसमें अंगारे के समान सेमल के कांटे हैं। जो पराई स्त्री से रति, दूसरों से बैर करते हैं, पर निंदक और दूसरों के द्रव्य का हरण करते हैं, वे मनुष्य 6 प्रकार के कष्टों से पकाए जाते हैं। अब यह अगला गलवण नामक छठा नरक है। इसमें लोह और पीव भरी है। इसे देखो, इसमें पापी नीचे मुंह करके लटकाए जाते हैं। जो अभक्ष्य वस्तुओं को खाते हैं और जो दूसरों की निंदा और चुगली करते हैं, वे यहाँ मारे पीटे जाने पर भयंकर शब्द करते हैं। यह भी 6 प्रकार का है। वह भयंकर कुंभीपाक नाम का सातवां नरक है। धनेश्वर, यह भी तेल आदि द्रव्यों से युक्त 6 तरह का है। इसे देखो।
इसमें महापातकी मनुष्यों को यम के दूत गर्म औटते तेल में पीड़ित करते हैं और कई हजार वर्षों तक पापी इसमें यम यातना को भोगते हैं। इस प्रकार ये सातवां मुख्य नरक है। प्रत्येक नरक पुनः 6 प्रकार का होता है। इस प्रकार कुल मिलाकर 42 प्रकार के नरक हैं। अब ये 42 प्रकार के रौरव नाम के नरकों को देखो। कामना रहित जो पाप किया जाता है वह सूखा है और जो कामना से किया जाए वह गीला है। गीले और सूखे दो भेद पापों के होते हैं। इस प्रकार प्रत्येक नरक दो प्रकार का होने से 84 तरह के कुल नरक हुए। अप्रकीर्ण, पांक्तेय, मलिनीकरण, जातिभ्रशंकर, उपपातक, अतिपाप, महापाप, ये सब 7 प्रकार के महापाप हैं। इस प्रकार के पापों से प्राणी 7 नरकों में पकाए जाते हैं। किंतु तुम्हारा जो कार्तिक व्रत करने वाले पुरुषों से संसर्ग हुआ था, उनके पुण्यों के प्रभाव से तुम्हारे सब नरक दूर हो गए। श्री कृष्ण बोले, तब प्रेतपति उस धनेश्वर को यक्ष लोक में ले जाया गया। वहां यह यक्षों का स्वामी हो गया। वही धनेश्वर धनयक्ष के नाम से कुबेर का प्रसिद्ध अनुचर हुआ। इसके नाम पर विश्वामित्र ने अयोध्या में एक तीर्थ बनवा दिया था। ऐसे प्रभाव वाला यह कार्तिक का व्रत भक्ति और मुक्ति देने वाला है। जो पापी इस व्रत को करे और उसके करने वालों के दर्शन करे तो उसकी भी मुक्ति हो जाती है। इति श्री कार्तिक मास महात्म 27वां अध्याय संपूर्ण।